नमस्कार, आप देख रहे हैं yug charan और मैं हूं आपके साथ खुशबू सिंह। आइए नजर डालते हैं Rajasthan से जुड़ी कुछ बड़ी खबरों पर। Rajasthan में Lok Sabha और Vidhan Sabha चुनाव में टिकट बांटने का मैकेनिज्म बिल्कुल अलग है। Vidhan Sabha में भाजपा कांग्रेस दोनों ज्यादातर मामलों में उसी क्षेत्र के रहने वाले नेता को टिकट देते हैं।
इसके अनुसार भारत निर्वाचन आयोग ने 19 अप्रैल को सुबह सात बजे से लेकर 1 जून की शाम साढ़े छह बजे तक के exitpoll पर रोक लगा दी। इस दौरान सभी Lok Sabha क्षेत्रों में exitpoll के नतीजों का प्रकाशन और प्रसारण प्रतिबंधित रहेगा। आयोग से मिले निर्देशों के अनुसार Rajasthan सहित अन्य चुनाव वाले सभी राज्यों में मतदान से 48 घंटे पूर्व ओपिनियन पोल या अन्य पोल सर्वे के प्रसारण पर प्रतिबंध रहेगा। उल्लेखनीय है कि Rajasthan में Lok Sabha चुनाव दो चरणों में यानी 19 और 26 अप्रैल को होंगे। पहले चरण में 19 अप्रैल को 12 सीटों पर, जो कि गंगानगर, बीकानेर, चूरू, झुंझुनू, सीकर, jaipur ग्रामीण, jaipur, अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर, दौसा और नागौर में मतदान होगा। वहीं दूसरे चरण में 13 सीटों पर टोंक, सवाई माधोपुर, अजमेर, पाली, जोधपुर, बाड़मेर, जालोर, उदयपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, bhilwara, कोटा और झालावाड़ 12 पर 26 अप्रैल को मतदान होगा।
IPL मुकाबले में Rajasthan Royals और Delhi Capitals दोनों गुरुवार को मैच जीतने के लिए जूझ रहे थे।
इस दौरान ग्राउंड के बाहर एंट्री पॉइंट पर दर्शक भी बाउंसरों की मनमर्जियों के आगे बेबस नजर आए। अव्यवस्थाओं का ऐसा आलम है कि एंट्री गेट पर सुरक्षा का हवाला देकर लोगों के कड़े सिक्के, हेडफोन और स्मार्ट वॉच तक रखवा ली। हैरत की बात है कि सामान जमा करवाने के लिए ग्राउंड पर कोई भी लॉकर रूम नहीं बना रखा था। मैच खत्म होने से पहले ही बाउंसर और सामान दोनों गायब थे। ऐसे में कई लोग अपने सामान के लिए इधर-उधर भटकते हुए नजर आए। पहले मैच के दौरान आई शिकायतों के बाद मीडिया ने इस पर जांच करने की कोशिश की। एसएमएस स्टेडियम की चारों एंट्री पॉइंट से स्थिति जानने की कोशिश की गई। IPL के सफल आयोजन की जिम्मेदारी क्रीड़ा परिषद की है। व्यवस्थाओं के लिए सात कमेटियां बनाई गई हैं। इसमें दो कमेटियों के दस अधिकारियों के पास सुरक्षा व्यवस्था का जिम्मा था। फिर भी सिस्टम मूक दर्शक बना रहा। टोंक रोड से मैच में एंट्री करने वाले देवर्ष ने बताया कि उन्होंने ई वन गेट से एंट्री की थी। इस दौरान उनके हाथ में बंधी करीब तीस हजार रुपये की कीमती स्मार्ट वॉच को सुरक्षा का हवाला देकर उतरवा लिया गया। मैच खत्म होने के बाद वापस देने को कहा गया। मैच खत्म हुआ तो देवर्ष गेट पर पहुंचे तो उन्हें ना तो कोई बाउंसर मिला और ना ही अपना रखा हुआ सामान मिला।
Rajasthan में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस गुरुवार शाम से एक्टिव हो गया है। इसके असर से आज Rajasthan के 15 जिलों में बिजली चमकने के साथ ही आंधी, बारिश और ओले गिरने की आशंका है।
इससे दिन के तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की गिरावट हो सकती है। मौसम केंद्र jaipur के निदेशक राधेश्याम शर्मा ने बताया कि उत्तर पश्चिम और पूर्वी Rajasthan में दो दिन आंधी बारिश के साथ बिजली चमक सकती है। इस सिस्टम का असर बीकानेर, जोधपुर, jaipur और भरतपुर संभाग के जिलों में रहेगा। अलवर, बारा, भरतपुर, धौलपुर, झालावाड़, झुंझुनू, सीकर, कोटा, बीकानेर, चूरू, हनुमानगढ़, जैसलमेर, जोधपुर, नागौर और श्रीगंगानगर में 30 से 50 किलोमीटर की स्पीड तक हवा चल सकती है। बारिश के साथ ही ओले भी गिरने की आशंका है। आने वाले 24 घंटे में अधिकतम तापमान में एक से दो डिग्री की गिरावट हो सकती है।
आगामी Lok Sabha चुनाव को मद्देनजर रखते हुए Rajasthan में 19 अप्रैल से 1 जून तक exitpoll पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। एक वरिष्ठ अधिकारी ने ये जानकारी दी है।
वहीं Lok Sabha में मामला बिल्कुल अलग है। Lok Sabha चुनाव में संबंधित सीट के जातिगत समीकरणों को देखते हुए किसी मशहूर और चर्चित व्यक्ति को वहां से टिकट दिया जाता है। कुछ चुनाव में तो फिल्मी सितारे या खिलाड़ियों आदि को भी Lok Sabha के टिकट दिए गए हैं। इस बार भी Lok Sabha चुनाव के लिए दोनों ही प्रमुख पार्टियों ने स्थानीयता से ज्यादा लोकप्रियता और जातिगत समीकरणों के आधार पर प्रत्याशियों का चयन किया है। अब तक कांग्रेस और भाजपा 23 से 24 सीटों पर प्रत्याशी घोषित कर चुकी है। कांग्रेस को बांसवाड़ा, डूंगरपुर, राजसमंद और भाजपा को bhilwara सीट पर प्रत्याशी घोषित करना शेष है। इस बार भी ऐसे लोगों को टिकट दिए गए हैं जो उन क्षेत्रों के ही निवासी नहीं हैं जहां वो चुनाव लड़ रहे हैं।
Rajasthan की bhilwara Lok Sabha सीट से कांग्रेस प्रत्याशी डॉक्टर दामोदर गुर्जर का टिकट जल्द बदले जाने की चर्चाएं इस वक्त जोर पकड़ रही हैं।
शायद इसी के चलते दामोदर गुर्जर का आज प्रस्तावित नामांकन कार्यक्रम भी स्थगित हो गया है। इस कार्यक्रम में पहले Rajasthan कांग्रेस के अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा और पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के शामिल होने की चर्चाएं थी, लेकिन आखिरी समय में कांग्रेस नेताओं ने मुंह फेर लिया, जिससे टिकट बदलने की चर्चाओं को ज्यादा बल मिला है। अभी तक jaipur शहर और राजसमंद Lok Sabha सीट पर कांग्रेस अपना तय उम्मीदवार बदल चुकी है। अब अगला नंबर क्या bhilwara Lok Sabha सीट का होगा, ये तो भविष्य के गर्भ में है। मगर बदलाव की चर्चाओं की एक वजह पहली बार प्रदेश में किसी भी ब्राह्मण को उम्मीदवार नहीं बनाना भी है। bhilwara ब्राह्मण बहुल मतदाता वाली Lok Sabha सीट है, इसलिए चर्चा ये भी है कि कांग्रेस दामोदर गुर्जर का टिकट बदलकर bhilwara से किसी ब्राह्मण नेता को चुनावी मैदान में उतार सकती है। bhilwara से पूर्व केंद्रीय मंत्री और पूर्व विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर cp joshi सांसद रह चुके हैं। ऐसे में जोशी को चुनावी मैदान में उतारे जाने की चर्चाएं अब तेज हो गई हैं।
Rajasthan से जुड़ी तमाम खबरों को देखने के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को।